तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं लाया हूँ आपके लिए ऐसे e-learning sources जहां पर मिलेगा आपको धेर सारा study material free में वो भी एक certificate के साथ तो दोस्तो जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं इन sources को मुझे इनके बारे में ज़्यादा बताने की जरुवत नहीं है आप सभी लोग जानते हैं तो चलिए दोस्तो इस वीडियो की शुरुआत करते हैं without wasting any time क्योंकि यहाँ पर होगी सिर्फ और सिर्फ मुद्य की बात तो सबसे पहले हम बात करते हैं AICT की आप देख सकते हैं यहाँ पर जितने भी courses हैं वो है free of cost लेकिन आपको apply करना पड़ेगा 15th of May 2020 तक आप यहाँ पर देख सकते हैं नीचे लिखा हुआ है ELIS free course इसका मतलब है enhancement in learning with improvement in skills और हाँ दोस्तो अगर आपको किसी course में enroll करना है य using python इस course पर simply click करें तो इस पर click करने के बाद आप देख सकते हैं यह basically course है free इसको सीखने के लिए आपको कोई पैसा नहीं देना है आपको simply यहाँ पर click करना है learn for free during covid shutdown इसके बाद आपको यह page open हो जाएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह course आपके लिए मिल जाएगा machine learning using python और हाँ दोस्तों अगर इसका आपको certificate चाहिए तो उसके लिए क्या करना है तो मैं बता देता हूँ आपको तो आप यहाँ पर देख सकते हैं किसी बच्चे का यहाँ पर doubt था कि अगर certification चाहिए तो कितने रुपए देने होंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनका reply skyfi labs का सिर्फ 99 रुपीज आपको पे करना पड़ेगा और दोस्तों यह बहुत ही छोटा amount है तो यहाँ पर कहीं भी certification charges mention नहीं है तो इसलिए मैंने आपको वहां से आपको बता दिया है कि इसके certification के charges कितने हैं ओके अब बात करते हैं Coursera की तो यहाँ पर आपको मिल जाएंग scroll down करना है now let's say I want to enroll in this course introduction to programming with MATLAB just click on it तो वहां पर click करने के बाद यह page open हो जाएगा और आपको सबसे पहले करना है register और register करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है this Coursera course is offering a free certificate and the cost of this course is free online course तो go to class पर click करने के बाद आप पहुंच जाओगे Coursera के official page पर already enrolled तो मैं already कर चुका हूँ आप भी जल्दी से कर लिजे तो चलिए दोस्तों अब उन सभी courses की बात करते हैं जो की मिलने वाले हैं आपको एक रुपे में और इन सभी courses को देने वाला है Tata Steel सबसे पहले आपको click करना है menu पर और उसके बाद e-learning e-learning के बाद आप देख सकते है यहाँ पर काफी सारे department है तो जिस department से आप belong करते हैं उस पर आप click कर लेजिए let's say मैं यहाँ पर click कर लेता हूँ electrical and electronics let's say induction motor तो वहाँ पर click करने के बाद यह page open हो जाएगा और नीचे आप देख सकते हैं इस course की जो fees है वो है 1 rupees INR that means Indian national rupees add to cart करना है और आपको एक course मिल जाएगा अब बात करते हैं Google की Google भी आपके लिए यहाँ पर काफी अच्छे अच्छे courses लेकर आया है free में और यहाँ पर मिल जाता है आपको एक certificate of completion तो आपको करना है scroll down और नीचे आपको एक option मिल जाएगा certification और यहाँ पर आप click कर दे है free certificate पर तो जैसे आप click करते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ courses आपको मिल जाते हैं तो यहाँ पर आपको select करना है category और उसके बाद अपने interest के हिसाब से आप join कर सकते हैं course तो आप बात करते हैं एक और source की जिसका नाम है EDX आप देख सकते हैं नीचे यहाँ पर this is founded by Harvard and MIT so once again this is a very genuine and authentic source तो आपको जाना है यहाँ पर courses पर इसके बाद आप click करें view all courses तो इसके बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे courses दिखाई देंगे let's say मैं इस course को join करना चाहता हूं how to learn online तो इस पर click कर लें आप कोई सा भी कर सकते हैं select तो आपको यहाँ पर option मिल जाएगा enroll का और यह course start होने वाला है 29th of April को और नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर काफी detail आपको मिल जाएगी इस course को enroll करने का कोई भी चार्ज नहीं है आप easily इसको देख सकते हैं watch कर सकते हैं लेकिन अगर आपको certificate चाहिए तो उसके लिए आपको कुछ amount pay करना पड़ेगा लेकिन आप बात करते हैं एक और source की जिसका नाम है addonics इसका link भी आपको नीचे मिल जाएगा description box में तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जाना है three lines पर इस पर जैसे ही आप जाते हैं तो यहाँ पर काफी सारे option आपको मिल जाएंगे और सबसे नीचे option मिल जाएगा learn for free तो इस पर click क करने के बाद आपको यहाँ पर चेक करना है तो काफी सारे courses आपको यहाँ पर दिख जाएंगे basically all these courses are free और जैसे ही मैं यहाँ पर pointer लाता हूं let's say कि यह वाला course जो है getting started with media queries तो यहाँ पर आप दिख सकते हैं certificate of completion that means इस course को आप free में watch कर सकते हैं easily और complete करने के बाद आपको ए committed source की जिसका नाम है Harvard University तो दोस्तों अगर यहाँ पर आपको कुछ free में भी मिल रहा है without certificate तो जल्दी से जल्दी आपको उसको grab कर लेना चाहिए क्योंकि ऐसे मों के आपको बार बार नहीं मिलते आप यह सोचिए कि आपको Harvard University से कुछ free में मिल रहा है कुछ सीखने के लिए so this is a one time golden opportunity तो सबसे पहले आप three lines पर click कर लें उसके बाद अपना subject area select कर लें लेट से मैं यहाँ पर select कर लेता हूं computer science और इसको select करने के बाद यहाँ पर काफी सारे courses मिल जाते हैं देखिए जैसे यह वाला course है CS50's introduction to game development तो यह course basically अभी free है ठीक है इसको free में आप watch कर सकते हैं complete क कर सकते हैं लेकिन आपको इसके लिए certificate नहीं मिलेगा duration यहाँ पर लिखा हुआ है 12 weeks long और अभी यह available है तो इसी तरीके से काफी सारे courses आपको यहाँ पर मिल जाएंगे जो कि free है दोस्तों मैं आपको बता दूं कि Harvard University के courses बहुत महेंगे होते हैं for example मैं आपको दिखा देता यहाँ पर 1800 dollar that means आपको यह जो courses free में मिल रहे हैं यह बहुत बड़ी बात है तो आप easily इनको जल्दी से grab कर लीजिए और join कर लीजिए तो चले दोस्तों अब हम बात करते हैं अपने आखरी source की जिसका नाम है skills cafe तो दोस्तों यह बहुत ही शानदार website है यहाँ से भी आपको क काफी सारे अच्छे courses मिल जाएंगे free में तो दोस्तों इन सभी sources का link आपको description box में मिल जाएगा आप वहाँ पर जाकर click कर सकते हैं easily access कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको select करना है यहाँ पर category let's say मैं यहाँ पर select कर लेता हूं development और development then IT and software तो इस पर click करने के बाद आपको काफी सारे courses मिल जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे courses मुझे मिल चुके हैं तो यह basically सभी के सभी courses free है let's say मैं इस course पर click कर लेता हूं और नीचे आपको option मिल जाएगा certificate will be provided in this course of completion और full time access आपको इस course का मिल जाएगा तो दोस्तो मैं एक बार फिर से सभी teachers और students से request करता हूं कि आप सभी free certificate के पीछे ना भागे अगर आपको अच्छी जगे से कुछ सीखने को मिल रहा है तो आप जरूर सीखें और कम से कम इस वीडियो को 10 लोगों को जरूर शेयर करें अगर इस वीडियो में जानकारी आपक एक नहीं वीडियो के साथ थैंक यू सो मच फो वाचिंग